हलो फ्रेंज, मेरी गोवी अब ये ना हार्वस्ट करने लाइक हो गई है, तैयार हो गए है फूल बिल्कुल, तो मैंने सुचा क्यों नहीं आपके संग भी मैं शेयर करूँ कि अच्छा लगता है, कोई चीज अपने घर में होती है, तो सब मिल बाट के अगर करते हैं, तो सब को बहुत अच्छा लगता है, तो देखे, आपने फूल तयार हो गए है, काफी अच्छे इसमें, और जबी भी चीज आपकी तयार हो जाए ना, दोस्तों, मैं कई बार इस बात को कहते हूं, कि जबी भी आपकी सब्जी तयार हो जाए, उसी टाइम आप इसको हर्वस्ट कर लीजे, नहीं तो क्या होता है, कि फिर वो खिल जाते हैं फूल, और फिर वो मजद और नहीं लगते हैं, तो इसलिए ये अब हर्वस्ट करने लाइक हो गई है, मैं इसको काट लेती हूं, ये देखे, अरे बाबरे, ये तो हमसे होईगी भी नहीं, बहुत मजबूत है, ये ये देखे दोस्तों, कितना सुन्दर है, ये फूल, गोबी का, कितना गठा हुआ बिलकुल, ये देखे, कितना गठा हुआ, कितना खुबसूरत, विट हेल्डी लीव्स, नॉट, इवन अ सिंगल लीव इस डिजीज़, तो इस तरह की जब आपकी फसल तयार होती है ना, द आप उनका आनद उठा रहे होंगे, तो मैं अभी और भी कर लूँगे, थोड़ी सी दो-चार और निकाल लेते हैं नहीं, तो फिर वो खिल जाएंगी दोस्तों, तो अच्छी नहीं लगेंगी, अब मैं क्या करूंगी इसमें, ये मेरी मेथी भी इसके संग-संग तयार हो है, दो-तीन बार इसको भी मैंने काट लिया है, अब इसको हम थोड़ा सा क्यारी को खाली छोड़ देंगे दोस्तों, जिससे की थोड़ा सा इसको रेस्ट मिल जाएगा हमारी सोयल को भी, उसके बाद अब सीजन गर्मिया शुरू हो रही है, टेंपरेचर भी राइज करना शुरू हो जाएगा, हो ही रहा है बलकि धूप अच्छी खिलने लग गई है, तो अब हम इसमें गर्मियों की सबजिया लगाने की तयारी फिर शुरू करेंगे, और कैसे क्या कप करना है, वो मैं आपको बताती रहूंगी, तो देखते रहिएगा वीडियो मेरा, और शेर क करियेगा, और चैनल को सब्सक्राइब भी करियेगा, टेक वेरी गुड केर अफ यरसेल्व, बी सेफ, बी हल्दी, गुडबाए